पुलित्जर पुरस्कार को पत्रकारिता के क्षेत्र में अमेरिका का सबसे प्रतिष्ठित सम्मान माना जाता है। यह पुरस्कार प्रसिद्ध समाचार पत्र प्रकाशक जोसेफ पुलित्जर के सम्मान में दिया जाता है। जोसेफ पुलित्जर ने कोलंबिया विश्वविद्यालय में पत्रकारिता स्कूल को शुरू करने तथा पुरस्कार की शुरुआत करने के लिए अपनी वसीयत से पैसा दिया था। पुरस्कार श्रेणी की बात करें तो यह पुरस्कार 22 श्रेणियों में दिया जाता है, जिसमें पत्रकारिता की 15 श्रेणी और पुस्तक, नाटक, संगीत की सात श्रेणियां शामिल हैं। पुरस्कार राशि की बात करें तो प्रत्येक विजेता को प्रमाण पत्र और पंद्रह हज़ार अमेरिकी डॉलर नकद मिलते हैं और लोक सेवा श्रेणी को छोड़कर स्वर्ण पदक प्रदान किया जाता है। प्रथम भारतीय विजेता की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतीस में पहले व्यक्ति गोविंद बिहारी लाल थे, जिनको पुलित्जर पुरस्कार दिया गया था। अमेरिकी कवि रॉबर्ट फ्रॉस्ट को 1924 से 1943 के मध्य तक चार बार पुलित्जर पुरस्कार मिला है और चार बार पुलित्जर पुरस्कार जीतने वाले एकमात्र व्यक्ति कवि रॉबर्ट फ्रॉस्ट है। पुलित्जर पुरस्कार को पत्रकारिता का सर्वश्रेष्ठ जो है पुरस्कार माना जाता है। प्रसिद्ध लेखक अर्नेस्ट हेमिंगवे ने नोबेल और पुलित्जर के दोनों पुरस्कार जीते हैं। दुनिया भर में उनके अनुभव ने लेखन को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित किया, जिससे उनके प्रसिद्ध कार्यों में उज्ज्वल दृश्य सामने आए। उन्होंने अपने उपन्यास the old man and the sea के लिए पुलित्जर पुरस्कार जीता और बाद में साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीता था। सार्वजनिक सेवा प्रो पब्लिका के लिए Joshua Kaplan, Justin Elliott, Brett Murphy, Alex Mierjeski और कर्स्टन बर्ग को ये पुरस्कार मिला है। खोजी रिपोर्टिंग के लिए हन्ना ड्रेयर को द न्यूयॉर्क टाइम्स के हैं ये। अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग न्यूयॉर्क टाइम्स के कर्मचारियों को मिला है। संपादकीय लेखन डेविड ई हॉफमैन को मिला है, द वाशिंगटन पोस्ट के कर्मचारी हैं। ब्रेकिंग न्यूज फोटोग्राफी राइटर्स की फोटोग्राफी स्टाफ टीम को मिला है। फीचर फोटोग्राफी एसोसिएटेड प्रेस के फोटोग्राफी स्टाफ को मिला है। फीचर फोटोग्राफी का ध्यान रखना, एसोसिएटेड प्रेस के।